नॉर्मली जो है वो अगर कोई भी structure बनाना है, high density का totally different है, और अगर हम traditional system में करते हैं, तो वो totally different है, तो generally जब हम whip plant लगाते हैं, दो से धाई feet के बीच में जो है वो, एक slanting cut लगा दिया, उसके बाद जो हमारा main, सबसे पहली बात है कि हमें cut लगाना क्यों है, हम सीधे यह उस पौदे को, क्योंकि आज कर एक जो new practice है, एक पौदा है, अगर वो पहली साल में आपने ग्राफ्ट किया, वो 5-6 feet का चला गया, उसके बाद हमने उसमें cut लगाना, हम notching से जो है, वो branches ले ले लेंगे, इसमें आप लोगों का क्या experience है, और मैं आप से जाना चाती हूँ कि यह सही है कि नहीं, उसके बाद मैं बात करूँगी, क्योंकि यह है practice easily ले वोड़ू, क्योंकि जो हम फील्ड में देते हैं, क्योंकि जो हम नहीं लगाना है कि जब हम कट नहीं है कि मैं एक साल की इतनी महनत को वेस्ट क्यों करूँ उसमें जो हैवे नौचिंग करके जो है वो ले ब्रांचिस ले लूँगा तो क्या फरक बड़ेगा इसमें तो मैं आपको बताना चाहूंगा जो हमने भी experience लिया है, कि जब हम कट नहीं मार रहे हैं अगर तो हम एमनाइन या ऐसे structure के साथ जहां ट्रैली सिस्टम लगा है वहाँ तो वह काम्याब हो यह चीज़ मगर अगर हम ऐसे ही नौर्मल या सिलिंग उसमें छोड़ रहे हैं तो जो strength है हमारे plant की वो नहीं आ रही और उसके बाद उसमें जो हमने फिर बाकी तो आप लोग विशे विशे शगया है वर जो हमने फिल किया है मैं भी कभी नहीं मानता हूं कि हमें प्रफरी छोड़ना चीज़ है हाँ आज की डेट में यह प्रैकिस है कि इतना बड़ा हो गया क्यूंकि जैसे हाइड देंस्टी का कम स्वाइड हमें क शलते हैं आपने ग्रोथ रेगविटर का नाम सुना होगा भार सारा आशकल बहुत चर्चा विश्य भी है तो कोई भी प्लांट है उसकी जो ग्रोफ रोथ होती है वह उन ग्रोफ रेगुलेटर के बसे पर ही होती है नॉमली जो हैं वह पांच ग्रोथ आप्सेसिक एसिड है उसके बाद आता है इथिलीन जो की ग्रोथ राइपनिंग एजेंट है तो यह पांच है जब हम टिप की बात करते हैं तो उसमें जनली यह तर्म यूज होती है एपिकल डॉमिनेंस मतलब जो एपिकल पॉर्शन इऊपर का जो टॉप वाला बड़ है वो दॉमिनेट कर रहा है पूरे के पूरे प्लांट की ग्रोथ को तो उसको हम बोलते हैं एपिकल डॉमिनेंस तो उस बड़ में क्या होता है जो वो ऑजन है उसकी मल्टिप्लिकेशन होती है उस टिप में जो है वो मल्टिप्लिकेशन या जितनी भी टिप में ब्रांचीज भी निकली हैं तो क्या होता है कि उसका हर एक ग्रोफ हैविलेटर का अलग-अलग काम है जब वो टिप में और इनका होता है कि मुवमेंट कैसी है जैसे फॉर एक्जमपल साइटो का निए वो रूट टिप में उसकी मेटिकलिकेशन होती है और यह जहां प्रोड्यूस होते है यह वहां काम ना करके इनका साइट ऑफ एक्शन दूसरी तरफ को होता है तो इसकी होती है बेसी पिटल मुवमेंट यह टिप में प्रोड्यूस हुआ नीचे की तरफ ब्रांचीज में चलेगा और यह क्या करेगा जो आपकी ब्रांचीज निकलनी है उन प्रॉपर स्ट्रक्चर वनाना पहले ही साल में जो वो छे फीट पे चला गया और आपने मतलब उसकी जो एक ग्रोथ है आपने टोटली उसको डिस्टरब कर दिया तो कहीं ना कहीं जो है वो बहुत जादा जुरूरी है कि पहले टू एंड हाफ फीट पे आपने कट लगाय उसमें जो है जितने भी उस साल निकले है उसके बाद उनकी स्प्रेडिंग जुरूरी है कि स्प्रेड करना है और बेंडिंग नहीं करनी है सिद्लिंग रूट स्टॉप में जस्प्रेड करना है क्रॉच एंगल बनाने के लिए बाकि उसको कोई परफस नहीं है उसमें आप चौप भी कटेंगे और जितने लेटरल होंगे उनको भी काड़ देंगे और सारे के सारे वह एक फिर देंडे की तरह खड़े हो जाते हैं मुझे लगता है कि सब ने देखा हो गाई यह चीज़ तो उससे क्या होता है कि जो हमारा फूटिंग एरिया है उसको तो हम बनने भी नहीं दे रहे हैं हमें तो पहले में फ्रूटिंग एरिया चाहिए हम तो वूट त्यार करते हैं पहले उसके बाद जो बाहर वाला पॉर्शन होता है उसमें हम फूट लेने की कोशिश करते हैं इसलिए इसमें हमें क्या करना है कि उसको सिर्फ स्प्रेड करना है मार्च अपर